आज हम लोग बात करेंगे फ्रेजल वर्ब्स के बारे में ग्रामर का ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है जिसमें कोई ना कोई शवाल, कोई ना कोई क्वेशन इससे रिलेटेट जरूर होगा और खास करके जब आप बोर्ड एक्जाम देते हो या रेलवेग एक्जाम्स देते हो या कोई भी कॉंपिटेटिव एक्जाम्स देते हो तो उसमें फ्रेजल वर्ब्स से रिलेटेड कोश्चन जरूर रहता है तो मैं आप लोगों को 100 फ्रेजल वर्ब्स दिखाऊंगा जिसमें से श्योर कोई न कोई एक कोश्चन उससे जरूर रहता है तो हम लोग देखेंगे वो 100 फ्रेजल वर्ब्स जिसमें कोश्चन्स हमारे कॉमन आते हैं यहां से एक नमबर से अगर आप चेक करोगे तो 1,2,30 आप यहां फ्रेजल वर्ब्स देख सकते हो जैसे अबाइड बाइड मेंस फॉलो, एक अपॉन मेंस अफेक्ट, ब्रेक आउट दाट इस स्प्रेड ओके आप एक एक करके पूरे को अगर आप देखोगे जैसे ब्रेक इंटू, एंटर, फिर फोर्ष फुल्ली, ब्रिंग आउट, पब्लीज, बियर अवे, विन, ब्रेक डाउन, डैमेज, ओके ब्रेक आउट, ओके, तो आप इस तरह से पूरे थर्टी तक इसको जरूर देखोगे और जैसे कॉल फॉर, मिन्स, रिक्वायर, कट आउट, एक एलिमिनेट, ओके, केम अबाउट, एक हैपन, कॉल आउट, एक रिकॉल, कॉल इन, शामन, कॉल फॉर, डिमांड, दाई डाउ डिस एपियर, डू अवे वीड, ओके, आप इसको 60 तक कंप्लीट करके देख सकते हैं, आप जरूर इसको बार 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 देख करके जड़ा याद करेंगे, कारण इन ही सब में से जरूर आपके एक्जाम्स में कॉस्टोंस देता हैं, और keep up, maintain, keep back, come near, look into, that is examine, look down upon, that is hate, look for, search, lay by, save, है ना, आप इसको पूरी तरह से 90 तक आप इसको जरूर देखोगे, जैसे put off, postpone, है ना, that is last, मैं जो पढ़ रहाँ, sit for, appear, इसको अवश्य आप लोग याद करोगे, या आप अपने copy में, इस वीडियो को देख करके, आप इसको अपने copy में उतार लिजे, और, यहाँ आप देख सकते हैं, that is 91, set off, go, see off, bite, goodbye, okay, turn down, reject, करके, यहाँ पर मैंने 100 phrasal verbs आपके लिए रखा है, ओके, तो एक चीज हम लोग जरूर सीखेंगे, example, exam में जो देता है, जैसे, I met my classmate in the field, देखिए, mate को underline किया हुआ है, उसके लिए आपको phrasal verbs use करना है, तो मान लीजिए, जैसा कि हम लोग जानते हैं, mate का phrasal verbs come across होता है, ठीक है, और आप क्या करते हो, box में come across लिखके चले आते हो, friend, यह बिल्कुल गलत है, हम लोगों को tense को भी follow करना होगा, आप देखो, यहाँ पर mate है न, meet, mate है न, that is second form, तो हम लोगों को इसको second form में लिखना होगा, that is, came across, come across गलत होगा, came across सही है, जैसा कि आप लोग जानते हो, investigating का meaning होता है look into, तो investigating है, भरक के साथ I.N.C. लगा हुआ है, वहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, looking into कर देंगे, यह सही है, और look into गलत हो जाएगा, ओके, thank you.